इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तबाएं नमस्कार आप देख रहे हैं कुरोना से जंग स्वामी रामदेव के संग मैं हूँ अमित नमस्कार आपके साथ मैं हूँ जोटसना पार्टनी ओवरॉल परफेक्शन पाना मुश्किल है क्योंकि कहते हैं न नो वन इस परफेक्ट मगर परफेक्शन पाने की चाह में कई कोशिश हमें बहतर और जरूर बना देती है बिल्कुल अमित परफेक्शन की चाह में हम बहतर जरूर होते चलते जाते हैं पर्सनालिटी के साथ पर्सनालिटी अच्छी या खराब नहीं होती लेकिन उसे किसी भी उम्र में बहतर जरूर बनाया जा सकता है। हमारी ओवरॉल पर्सनालिटी को निखारने में वजन सबसे एहम रोल प्ले करता है। वजन बढ़ा हुआ हो या फिर जरूर से ज़ादा दुबला पन हो। दोनों ही कंडिशन्स में कॉन्फिडेंस कम ही रहता है। और इसलिए हमारे हजारों विवर्स ने रिक्वेस्ट किये कि वजन बढ़ाने के उपाय बताये जाए। यह हकीकत है कि जितना लोग मोटापे से अमित परेशान है उतना ही वो पतलेपन याने की दुबलेपन से भी परेशान है और कमजोर शरीर कई बिमारियों का घर बनता है। दरसल वजन गिरने से इवनिटी कमजोर हो जाती है और बॉडी किसी भी तरह की इंफेक्शन से लड़ने में नाकाम रहती है। दुबले लोग जल्द बिमार भी पर जाते हैं, इनर्जी लेवल कम रहता है और हड़िया भी कमजोर हो जाती है। लेकिन ये समझना बेहत जरूरी है अमित कि आखिर वजन गिर क्यों रहा है, इसके पीछे कारण क्या है। क्योंकि गिरता वजन कई बिमारियों का सिगनल हो सकता है, जैसे कि थाइराइड, पेट की तकलीफ, आईबियस, इटिंग डिसॉर्डर, अनुरेक्सिया, टाइप वन डाइबिटीज, ये कारण हो सकते हैं और ऐसे में कोरोना ने भी लोगों को कमजोर कर दिया है। जोसना जैसे मोटावा घटाना मुश्किल है, नामुम की नहीं उसी तरह से महनत करके वजन भी बढ़ाया जा सकता है। और अगर आपको लगता है कि इसके लिए कई किलो वजन उठाना, घंटो हेवी वरकाउट करना ज़रूरी है, तो ऐसा बिलकुल नहीं है, मजबूत स्वामी रामदेव बताएंगे, योग और आयूर्वेज से ही अकेले आप एक महीने में कैसे दस किलो वजन बढ़ा सकते हैं, बिना मशीनों के घर पर कैसे मस्बूत शरीर पाया जा सकता है, ये स्वामी रामदेव आज हमें समझाएंगे और यहीं समझाने के लिए स्वाम जी, मिनाक्षी, जोट्सना जी, आज हमारे पहलों भी जुड़े वे सारे, ये पहले आपने दुबले पतले देखे थे, हाँ, अब जो है पूरे तगड़े तगड़े हो गए, इनको दंड़ बैठाक लगा के, सुरी नमस्कार करवा करके, मजबूत बना दिया है, और अभ अरे बालक जो है, ये तो अलग-लग दाओं पेच आप, जमानों में ऐसी ताकत होनी चीए, ऐसी उर्जा होनी चीए सिस पूर्ती, चलो सुरी नमस्कार करो सब, ये सुरी नमस्कार, ये मोगरी के अप्या, ये चंद्रमान जी, विश्व देव जी, हमारे, ये हमारे हर्मान पीस-पीस किलो वजन बढ़ा दिया है, अब देखो ये चंद्रमोहन तो जो है, अब ये नरहरी दुबले पतले लग रहे हैं, ये लिकन ये भी ऐसे उठा उठा करके ठीकते हैं, और ये हमारी प्राचिन मल युद्धकला है, और हमने वजन बढ़ाया भी है और घटाया भ अच्छा, 101 किलो से कितना, 70 किलो आ गया, 31, घटाने वाले बढ़ाने वाले दोनों ये हमारे पास में, आपका क्या नाम बाबू, दिवित, दिवित, बात अच्छे, छोटे-छोटे बच्चे भी है, ये माता, तो नहीं कितना घटा लिया, चार दिन में 5 किलो, घटाने बनाने वाले दोनों हम बैलेंस कर रहे हैं, और ये माता तो कितना कम कर लिया, जी 6 किलो, बाबा जी चमतकार हो जार दिन में, जी, सच्छी बात बोल रही है, आया फाय हैर करा दूँगा तेरी, नहीं, नहीं, बाबा जी, सच्छी बात है, 92, ठोक दिये बाबा जी, ठोक द अलम, ये बीटिया को अर्थराइटीस है, क्याना बेटा, आसीफा, इसको बुखार भी है थोड़ा-थोड़ा, क्योंकि दर्द है न, अब ये ऐसे, अब लेकिन इसको पुरा अच्छा करके भेजेंगे, आप समझे लो, इसको स्वामिराम देव न गोद ले लिया है, ठीक पूरे हिंदुस्तान को नई उर्जा मिलेगी आज के कारेकरम से, और जो कमजोर कमजोर जिवजनतु है, जिवजनतु कल्यान बोर्ड शुरू कर दिया हमने, और इनको ताकत देने के लिए नुक्लाश्यूटिकल पहले विदेशों से खाते थे अनिमल और केमिकल बेस, अब नैचुरल जो है, वो नुक्लाश्यूटिकल भी हमने तयार कर दे इनके लिए, तो चलो, आप तो कुस्ति करते रो दोदो की जोड़ी में, और एक ठक जाये तो दूसरा मैदाने जग में अब मजबूत बोड़ी बनाने के लिए सोड़ नमस्कार करो, एक, दो, अब एक एक अंग को कैसे मजबूत बनाना है, और पहले तो हजम करने का प्रबंद कर लो, बाकि खाने के लिए तो मैंने आइसो प्योर गोल्ड से ले करके, जी स्वामी जी, वेकें से ले करके, और वेव प्रफॉर्मेंस से ले करके, तुमने बहुत खायें, ए अमित भाई, अब यह नेचरल बेलेंगे, नहीं नहीं, मैंने कोई भी स्वामी जी, आर्टिविशल नहीं लिया है, जो भी है नाचरली लिया है, अभी तक, प्रोटीन के हिसाब से, लेकिन स्वामी जी, आपन इस तरह से जो हम जिम में जाके, अलग-अलग बॉडी पार्ट्स को हम स्ट्रॉंग बनाते हैं, जैसे कि आप बाइसेप्स हो गए, हमारे ट्राइसेप्स हो गए, चेस्ट हो गया, खास दौर पर एप्स का ज़रूर बताया, क्योंकि एप्स को लेके बहुत जादा चिंता जाती है, क्योंकि हम तो क्रंचेस करते हैं, जो मैं आपको दिखाता हूं करके, लेकिन योग में कैसे हम कर सकते हैं, अपने एप्स बना सकते हैं, शिक्स पैक्स हो जाए, एट पैक्स हो जाए, तो सलसिले भाहार तरीके से बताईए आज, चलो, आप बताओ क्या करते हो, फिर मैं इसका विकल्ब बताता हूं, मैं विकल्ब कर लेती हूं, जो स्वामी जी बताईए, तो सुरु नमस्कार तो पुरे बोड़ी के, सरवांगिन विकास के लिए, ये तो सब को करना है, अब देखो, ये ट्राइसेप, बाइसेप बनान और ये योग वाली भुजाएं बड़ी स्ट्रोंग होती है, अब इसके लिए, जो है ट्राइसेप, बाइसेप से ले करके, और सिट्स पैक से ले करके, जो सब को सुम्हें बनाना है, तो उसके लिए देखो, हमारे पास पहले पेट के लिए सुन लो, तो पेट के लिए ये है, पश्मोतानासन, ये पश्मोतानासन, ये जो हमारी पेट के को शेप देने के लिए, और उसमें भी सिक्स पैक बनाने के लिए, एक तो ये, एक और ये करना है से सो बार, कितने बार करना है भाई बैनो, सो बार, तो सो बार करेंगे, तो जो और बेटे हो तो कम हो जा अच्छे बन जाएंगे एक दूसरा है देखो एक तो ऐसे होता है हरुमान दंड अब सिक्स बैक बनाने के लिए इसके उपर से आएगा भी देखो एक तो पैर ऐसे टिका के किया ऐसे अब इसको पैर को उठा करके कर लो ऐसे इस तरह से पैर नीचे आया ऐसे किया तो अब या लुड़क जाएगी आप नहीं किसे करना ऐसे और यह करना मैं साइज में रख लेती हूं मैं कोशिश कर रहा है बहुत जोर पढ़ता है फिर तैयार है खजूर है केला है खजूर केला और आप सो चोसा आम लठा करा है चारों तरफ हजारों की संख्या में जाए बाई ज नुटियला खाए खजूर खाए और वियो परफोर्मेंस आइसो पे और गॉल्ड बना दिया हमने नुटियला में पहले नुटियला की बड़ी आपने बहुत खा रखी है तो यह तो यह उठा दिया है ऐसे यह तो बड़ा मुश्किल है यह लंबे लंबे स्वासों के साथ जाइए मुश्किलें बढ़ने वाली है आपकी अब देखो इस लड़के ने तो अच्छे बना रखे है इसकी भुजाएं अच्छी बढ़ी है जड़ा दिखा जड़ा अपने बुजाएं क्या बात है चाली में जादा बच्छोरे के लिए अब देखो अब यह योग वाली बुजाएं बना रखें क्या नाम है हरीश्चंद्र आप क्या बात है नाम भी बहुत संदर है तरो ऐसे बना यह सो बार एसे लगाना दस बार सी शुरू करो दो तीन चार पाच शे साथ आठ नो ऐसे दस का एक सेट बना करके फिर थोड़े रुख गए तो तो करता रहे अब इसने सो सो बार करके मजबूत बुजाएं बनाली इसका पड़ोसी जो है उसको फिरा चूट ला है बलबावजी पस गए तो स्वामी जी आमिद भी स्टूडियो से टकर दे रहें पुशप में और अरे पुशप बहुत जोड़दार करता है यह भी रुका नहीं है अमित के लिए भी जोड़दार ताली बदा दो और फिर अब देखो यह दूसरा कुछ बता रहे है सो अमी जी अब यह यह पंच भी मजबूत बनाना है तो इसे आत रख करके तो लगाते हैं डंड अब इस को एसे आत रख करके आइसे आत रख पंचे अपा इसे करो और इसमें लगाओ इसमें एज से चलो मैं से ऐले लगां जी प्रमचारियों और पहले वालों कातों एक के लो पसीने टाप गया है 10 तका राउंद का राउंड होता है पूरा 10 मिनट आर इनका पूरा ऊगे ज़रा तो देखो आज का ये पूरे 40 मिनटे मल्ल युद्ध भी चलेगा सवामी जी तुमने का ना फुशफ लगवा दिये और इसमें ऐसे ऐसे भी करो बा अब मैं ड्यूमने की लिए इस तरह की जींव वजर पहाते हैं जैसे की यह वेट्स है स्वामी जी तो हम सित्माल करते है तो यह पर अधि मेरीं श्रेंड खालेव भी आथा बीबने की surprisingly आ इसको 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 करने के लिए तो ये करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा थोड़ा सुरुने मस्कार के साथ देखो ये जो हम दंड के बाद जो बैठक में लगाते हैं इसे भी ये पूरा पैर भी एकदव शेप में आते हैं इसमें भी ये 10, 25,50 बार ऐसे लगातार करना पड़ता है थोड़ा थोड़ा नहीं लगातार करना पड़ायगा और ये जो है इसको ये टोले शुले बढ़िया बनाने के लिए फिर जो है हम लगातार 25 का कमसंक पते एक suggestions रखते हैं और 100 बार तक लेकर जाते हैं तो चलो हरिश संद्र का पड़ो इसी क्या नाम है हर्ष हर्ष हरी शंद्र लगो है हर बंश चलो लगो अब सो बार ऐसे कर एक दो ती चार पाच छे साथ आठ नो दस द्यारा बारे तेरे चोदे पंद्रे सोल सत्रे ठारे उन्नीस बीजी किस बाइस तेस लमे लमे शास ऐसे पचास का एक राउंड अब हरी शंद्र तो कुछ जादा है तेजी से लगा रहा है चला है यह तो सो कर लिए इसने कितने करने हैं सो अंडर लगाना अब जो है यह शिवांगी बेटी इसे ने भी कमाल किया इधर हो यह शिवांगी बेटी यह आप तो आपको पहलवान जैसी लग रही है लेकिन पहले इसके बुरे हालात थे यह थायराइड हो गया था पीसी ओडी हो गई थी और मोटी भी हो गई थी स्वामी जी मैंने पांच किलो बेट कम कर रहा है तीन दिन में पांच किलो अब यहां के बेट कम कर लिया तीन दिन में पांच किलो अब यहां के बेट कम कर लिया है यह बड़ी बात है पीसी ओडी ठीक कर लिया है और थायराइड के और कर लिया है पांच साल की थी जो चना बच्चे अपने आपको स्वस्थे ही तो बनाई सकते हैं अब ये पहलवान लग रही है जैसे कहीं जिम करके आई हुसे जा ऐसे शिवांगी जैसे बच्चे अब सो बार की आए ऐसे सो बार इसको सर्फ दंड कहते हैं मारे और बाकी पूरे शरीर को मजबूत बनाना है ना हाथ पैर पेट पी ठेक सा चलो इसको साधान धंड बोलती है यही करो और दस बार का एक राउंड बाकिये तो अधर कुस्ती चल रही है अभी दूसरी जोड़ी उतर गई है और बड़े मजबूत मद्बूत मल्ल है मल्ल कहते हैं पहले वान को म मल्ल युद्ध कुस्ती रैसलिंग लंबे लंबे श्वास और लंबे लंबे श्वासों के साथ ऐसे हमारा कोई विरोध नहीं है यह हमारा देखोए यह चूड़ा मुनी लगा हुआ है अब यह पहले स्वामी जी यह जो बेंच प्रस करतो है मैं नजर आ रहे हैं क्यूंकि इस प्रस के जरिये ही हम लोग चेस्ट के लिए काम करते हैं जिम में तो इसका और टार्गेट अचीव किया है पहले आपको हमने दिखाया वाई इंडिया टीवी पर एकदम यह दूबला पतला ऐसा था कि जैसे इसको तेज हवा चलती थी तो हमें रस्टे से बांध के रख अरे शोल्डर्स पे बाइसक्स पे रामी जी इसी बेंच प्रस का उपाए क्या यह तो देखो अभी योग में सुरण मस्कार के साथ साथ यह अब आपको मैं बारे स्टेप बता देता हूं ट्राइसाप बाइसाप सिक्स पैक से ले करके और सारे के सारे जहना पूरी बोड़ी की सेप ही एकदम जबरदस्त आजाएगी एक दो दुबार करते हैं चलो जी वन एक दो तो हाथ पैर पेट पीट पूरी बोड़ी की सेप ऐसे हो निची यह दर्शनी है दूर से कोई देखे तो लगे अरे भाई मानस हो तो इस जैसा अन्याया तो लम्मे श्रास अब वापा साथ देखो यह गये और यू आए अब लेकिन यह एक एक अभ्यास जो हम दो दो बार बता रहें दस दस बार करना है और दस दस बार करके एक स्वास में एक अब भ्यास। दस बार करके धीरे-धीरे सो-शो बार करने फिर हमारे एच लगा दन्ची एक हो एच अंद्रब्हुन के लिए जॉरदार ताली मधढमा अब देखो यह योग वाला शरीर दंड बैठक वाला बिना जिम वाला ऐसे तो चलो लगा अब यह ऐसे तो यह बारह के अब यह हैं मान दन्वा पच्रंगा बनी की। आप आसे घ्रेप बार उठादिया आप आप देखो दस बार करके धीरे धीरे सो बार तक जाना है दो-दो बार करके हम दिखा रहे हैं पञेना पहा है पूरा ऐसे फिर ऐसे ये करो भई अमिद भाई जी सवामे जी आप भी करो मेनाक्षी जी जोच्छना जी को भी तो कर लेंगी बहुत मेनाक्षी और जोच्छा बहुत अफ्के करना है अब देखो ना आप इधर हमारे इधर गुरू चेले लगे वे दोनों चंद्रमोन भी और चंद्रमोन का गुरू भी लगा हुआ अब पूरा पसिना बादिया चल अब दूसरा कर नीचे से यह पार्श दंड सौमी जी कुछ आसान भी बता दीजिए कुछ आप डिफिकल्स ब लेकिन जो लंक्स मुसल्स है इसे स्टॉंग कैसे करें यह भी जरा बताईएगा लेक्स मुसल्स समेथ हाँ वो बताते अब है वो भी बताते अब एक बार मस्य पूरा हो जाए दो दो बार में चक्रदन ऐसे यह चोटे बच्चे भी कोशिज तो कर रहे हैं और जब पल्टी मारते है न फिर तो पूरा मजा ही आजाते हैं और यह से अमारी पल्टी इसकर के यह यह नहीं सब्सक्राइगा जगा भी कम है ताकत तो बहुत लगती है मैं पुशोबशी लेवा से इसे और शेर दंड यह यह रहे नहीं स्वामी जी योग में इसनी सारी चीजें हैं अमित और जिम की जरुवत ही नहीं पड़ेगी, मुझे लगता है पुछ अब देखो, पुछ अब का बाप आप आए, करवे, जमा देपर, लगा सेरदन, यह, क्या बाट, अब यह तो सेर्ज है ना, पूरा जैसे शिकार करके हो बहता, ऐसे हो गया है, चंद्रबंता, ऐसे चलो लं और सांसनी फूलना चाहिए, सब करते वे, जैसे मैं कर भी रहा हूँ, और सांसनी फूलना, एमाता, तू दंड़ बेठा बहता लगा लगा, लेकिन दड़, सिंपल दंडी ठीक है, यह, सिंपल दंडी ठीक है, तो ऐसे पसीना पहना चाहिए, जी स्वामी जी, अब देखो, छांती को मुद्बूत बनाने के लिए, एक तो यह करो देखो, ऐसे, सिने चोड़ा होना चाहिए, स्वामी जी, एक और डर है, जो आप तरह दूर कर दीजी है, स्वामी जी, ऐसा देखा गया, यह दूबले लोग होते हैं, वर्काउट नहीं करते हैं, उन्हें डर लाता है कि अगर वो जादा बजन उठाएंगे, तो उठा नहीं सकते हैं, अगर उठाते हो सकते हैं, उनको चोट लग जाए, कोई गलत हो जाए, तो क्या सही उपाई क्या इसका बताईए है? सही उपाई यह है, कि थोड़े-थोड़े सी शुरू करना चाहिए, वो हलके वाले डममज से शुरू करें पहले, छोटी मोगरी सी शुरू करें, पतली वाली से, छोटी मुगदर उठाना शुरू करें, फिर धीरे-धीरे बड़े पर आएं, ऐसा नहीं, कि पहले ही दिन ज है, वो पचास किलो का उठा दिया, है, पहले दिन थोड़ा-थोड़ा उठा ले, ज्यादा उठा ले, पचीस-पचास सो बार कर ले ऐसे, ज़रूरी है, पहले दिन पचास किलो का उठाना, आराम-आराम से उठा ले, तो पहले दिन ज्यादा ना उठाए, पहले दिन जो है और पीछे से पेंट की सकती रहती है यहां तक कुले तक यहां तक आजाती है दोर एक दम फिसदी नाथ आजकल फैशन चल गया है यहां तक कुले दिखते रहते हैं दत तरी तो थड़ा मजबूत बड़ा ऐसे यह ऐसे लमे लमे श्रास स्वामी जब से आपके साथ योगा का स बजबूत बन गई एक और मिनाक्षी जी के लिए जोचना जी के लिए तालीब अजाति विद्धा सब्सक्राइब बढ़ना विबारियों की वज़ेबी हो सकते है क्या और ठीक से खाना पीना ना किया जाए और बज़न ना बढ़े तो किन विबारियों का टेस्ट करवाना मिनाया बढ़ार्य देखो वजन कम हो रहा है तो आपको टीवी हो सकती है binnen कमवरा आपको डाको ड्लीडा सबसक्ति अ कि वजन कम हो रहा है तो आपको प्रोब्लम्स हो सकती हां आराम आराम सी करो और धिरी धिरी पूर्य बेट ओर तो ऐसे estás 10-10 वार से सुरूْ करवा गरके ह सबसे बड़ा कारण होता है पूर डाइजेशन बोड़ी का मैट अच्छा नहीं होता है एक तुद्धान में आपको दिया अभी चोड़ा मनी का हमारे गुर्कुल के आचारी इश्यदेव जी पीछे वाला पर चीज़ा रख बेटा चंद्रबान हैसे यह हैसे फिर दूसरी त से अराम अराम से उसको लगता था कि मैं कभी बन्वान होई नहीं सकता और उसका हमने दोसो दोसो बार शुरू रमसकार कराया और यह दोसो दोसो बार दंड़ बैठक लगवाई वो भी 50 किरों का था अब मेरे बरावर 67 का हो गया है तो होसला रखें करते रहें लगातार कर फोड़ चा ज्याधा करना पड़ेगा पहलें दस बार से शुरू करें और दस बार से शुरू करके कहां तक जाना है सो बार तक जलो करें लेकिन चलो करो फिर दुद्राइब चंद्रमोन की जंगाएं देखो किती बार लगाता है बैठाग कर अधिये लगे हमारे हनुमान जी बाराद हनुमान बनने की कोशिज कर रहा हनुमान देव जी किती बार लगाते हो दो सो तीन सो लगाते हैं अब करना पड़ेगा न तो यहां से सुरू करें अब सबसे लाष्ट में सुरूआत बताते हैं यहां से सुरू करना है यहां से सुरू करें से, यहां से सुरू करके, धेरे धेरे अभ्यास बढ़ाते जाए, पहले 10 जंड लगाए, पहले 10 किलो काई डंबल उठाए, फिर 20, फिर 30, फिर 50, उठाओ फिर जितना उठा सको, लेकिन सुरुवात, शनई कंथा, शनई पंथा, तो चलो, करो, ऐसे, आज तो लगता है, इनको बस्तरदान करना पड़ेगा, सब लंगोटी धोती फाड़ दी है, सब, चलो, बैठो बटर फाई करो, आप इतना करने के बाद, 20 मिनट के बाद फिर आराम करना चाहिए, कुछ लोग 20 सेकेंड कुछ करते हैं, और फिर, सांस फूल गया, यह क्या मतलब सवामी जी कुछ सवाल भी ले ले, मजबूत बनना चाहिए, यह देखो, यह इधरा, जी ले लो सवाल मेरे भाईया में, जी सवामी जी, हर्श का सवाल है, लिवर में इंफेक्शन है, शरीर में खाना नहीं लगता है, और बजन भी कम है, कुछ उपाय बताएं, कपाल भात सब को करना चीज, खाया, पिया, शरीर में लगता नहीं, यह यूपी हर्याना में पंजाम में, पहलवान बनने का बड़ा शोक होता है, वहां मैंने बाबाब को कहता सुना, बोले बाबजी एक पीपा घी खा गया, छोरा, एक पीपा मैंने 15 किलो, एक पीपा घी खा गया, सवामी जी वजन टोपा नी बढ़ा, उपर से खाया और खाना प्याखाने में निकल गया, इंपूट आउटपूट बराबर, भीतर डटाई नहीं, तो जब असे कपाल भाती करेंगे, तो खाया पिया शरीर में लगेगा, क्या नाम बिटा आपका, मेगा, अब देखो, यह मेगा, इसको बहुत भेंकर प्रब्रम से जेली इसमें, सीजीरियन भी हुआ था, कमर में दर्द भी वा, लेकर सब ताल दिये, और उमर कितनी हो गया, 40 एर्स की हो गई है, अब बोली बाबाजी मुझे, अब वापस ब्रह्मचारी बना दो मुझे, सन्यासी बनना इसको, द जिर्व को खाया प्या नहीं हजम होता, ऐसे कपाल भाती करें, और मंडू कासन करें, और तुम तो पदमासन करके उठो, उठो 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 पदमासन करो, पदमासन में उठो उठो इसे, अच्छा, अगुलियों पर उठ सेकें तो बहुत अच्छी बात, ये तो, कोशिश करके देख सकते हैं, अब तो उठ जाएंगे, ये पूरे उठ जाएंगे, और जो ऐसे ना कर सकें, तो हाथ हथे लिए अच्छी टिका के चंद्रमोहन की तरह कर लें, ऐसे एक मिनट तक करना है, आधा मिनट तो हो गया चंद्रमोहन का, अब एक मिनट में तो इसका कम से कम सो ग्राम पसे ना निकल जाएगा, और, स्वामी जी आमित में भी कर लिया, फिर तो, अहां पचीस-पचीस सेकेंद आप दोनों ने कर लिया, एक मिनट तक करने पर तो पडोशी का भी खाना खाने की इच्छा होती, इतनी भूख रख जाती है, और फिर इसमें मंदू कासन कर मैं योग मुद्रासन करता हूँ, डाइजेशन बहुत अच्छा हो जाता है, इनका डाइजेशन वीक है, सुबह उठकर के आउला, अलवेरा, वीट ग्रास, अनार, गाजर, चुकंदर, सेव, यह सब ले, पेट से चुड़ावा एक और सवाल है, लिवाम रि सादा नहीं बढ़ पाता है, कैसे ठीक करें? कमीले का चुड़ाव दो-तीन ग्राम, चलो अनुलोम विलोम करो सब, कमीले का चुड़ाव दो-तीन ग्राम, आड़ू के पत्तों करसे चमच, अथ्वा इसके अमर्वे की पत्तों की चटनी खाले, विडंगा सव पीले, पेट की केड़े मर जाएंगे, यह बात बड़ा हमने अभी नया बना दिया है, वेट गेल ले ले, तो वेट गेल ले ले और जब फिर यह बार थोड़ा वजन बढ़ जाए, बात में फिर यह जो आईसो प्योर और आईसो गोल्ड बना रखा है नुटिला, आईसो प्योर और फिर वेव प्रफॉर्मेंस, 80% वाला जो एक् 90% है यह यह है नुटिला, आईसो प्योर गोल्ड इसमें 90% एक्टिव है रोट है अब इसके लिए लेकिन पहले डाइजेशन तो अच्छा हो उसके लिए मंदूकासन, योगमुद्रासन, वक्रासन, गोमुखासन, पवन मुक्तासन, आप पवन मुक्तासन करो बिता, सुध इससरे से पवन मुक्तासन करना चाहिए, योगमुद्रासन, वक्रासन, गोमुखासन करना चाहिए, अपने आप डाइजेशन अच्छा होना चाहिए, कुछ लोग सोचते हैं कि खाली एक्सेसाइज से वजन बढ़ जाएगा, एक्सेसाइज के साथ डाइजेशन भी डाइट से सात्विक आहर से सारे काम हो जाएंगे, पहले अपना बोड़ी का मैटफलेजम अच्छा करो, भूख बढ़ाओ, फिर खाया प्या, अच्छा खाओ, प्यो, प्रोटिन होना चाहिए, पुरा मिन्रेल्स, मिटामिस, न्यूटियस, माइक्रों, निश्रेंस, पोरे स्वामी जी, अगले सवाल की तरफ में बढ़ती हूँ, विकास का सवाल है, आट साल की बच्ची को गेहु से ऐलर्जी है, वजन 12 किलो है और शुगर 300 रहता है, तो ये योग के जरिये समाधान जानना चाहरे है देखो, नो साल की बच्ची वजन 12 किलो, गेहु से ऐलर्जी है, आट नो साल के बच्चे हैं, वजन नहीं बढ़ रहा है, और गेहु से ऐलर्जी है, ग्लूटिन से ऐलर्जी होती है बहतों का, तो ग्लूटिन से ऐलर्जी बाजरा खिला है ना, बाजरा खा करके हम बढ़े मैंने अपने बजपन से ले करके लगबग 20 साल की उमर तक 90 प्रतिशत बाजरा ही खाया है ग्यों तो हमारे हाँ पर उसको बोलते थे फुलका, मंडी वो कब बनती थी जब कोई घर में मेहमान आ जाये तो तो हम तो बाजरा और उसके साथ दही सुबह सुबह, दो पहर को छाच और जो की दलिये की राबड़ी यही खाके बड़े हुए, तो जिनको अभी गेहों से शुरू में अलर्जी है तो पहले उनको बाजरा खिला दे, मकई खिला दे, जवार खिला दे थोड़ा यह सब खाने के बाद, और कपाल बात ही करा दे, और थोड़े दिन उनको सर्वकल्प, क्वात, या लिवोग्रीट, लिवाम्रीट, खाली पेट, लिवाम्रीट खाने के बाद, यह दे दे, तो उनको किसी भी प्रकार की खाने पेने की चीज़ से अलर्जी नहीं ह स्वामे जी पूरा एकदम परफेक्ट हो जाएंगे अब तो इतना आपने वर्काउट करवा दिया कि भूख लगने लगे तो लोग जो जब भूख लग जाए इतना वर्काउट करने के बाद तो फिर वो क्या करें क्यूंकि अब आपको बताना होगे वजन घटाने के लिए स तो देखो एक तो हमने ये प्लांट बेज नेचुरल औरगनिक वेट बढ़ाने के तरीके आज सुरू में बताएं सबसे बढ़िया तरीका दूद के अंदर ये मेरा आजमाया हुआ फार्मूला बता रहा हूं करते हैं रो सब दूद के अंदर खजूर पीस करके भी खा सकत ये घोट करके खाना इससे अच्छा है चबा करके खाओ खजूर चबा चबा करके खाने चाहिए खजूर चबा करके खाओ ये खजूर जो है अब इसको पीस करके भी आज हमने इसलिए इसको अलग अलग रखा हुआ है सब तो देखो ये सारी चीजे इनी चीजों से ही हमने नेचुरल चीजे बनाई पहली बार हिंदुस्तान में नहीं तो सब विदेश से आता था इसको पानी में या दूद में घोल करके ऐसे पी सकते हैं अब इनके पेने के हगदार तो वही हैं लेकिन साथ में यह बता रहा हूं मैं कि यह चबा करके खाएंगे ना ऐसे तो इसमें स्लाइवा घुलेगा लो क्या करते हैं ऐसे ग्लास लिया और गटक से पी गए अब यह दूद में और पानी में भी दोनों में पी सकते हैं तो यह धिरी धिरी पिना एक गोड़ एक गोड़ कर करके पीने से क्या होगा धीरे धीरे जाएगा मुह में सलाइवा मिले तो जो लार है इस्टे बोजन डाइजेस्ट होता है एक गुट करके पीना चीए लोग मुह लगाया और गटक से एक मिनट में पूरे पीके जैसे तोरी का माल पी रहे हो ऐसे नहीं पीदा है फिर यह बढ़े यह स्वया बिन अकरोड बादाम मुंख़ली सबको मिलाकर के घर में भी आप बना सकते हैं जो हमने यह बना रखें आई सोपर वह जी एक देशी खाना है जुसे एक सत्तू क्याते हैं तो हमने सुना कि सत्तू तो बढ़ाता है नहीं सबसे अच्छा है हाँ सबसे अ दूद के साथ भी पीते हैं दूद के साथ भी सत्तू पीते हैं चाच के साथ भी सत्तू पीते हैं पाने में नमक, मिर्ची और प्याज डाल करके भी पीते हैं जिसको जैसे भी पीना हो पी लेना लेकिन पहले योगा भ्यास करने ना जो हमने बताया कभी उलाना दो कि बाब मोंग दाल कई रगल आदे खाते है यह तो खेर चलो नेचुरल और्गेनिक है तो डाइजेस्ट नहीं होते तो चने के सब्तू से अंकुरित मूंग से अंकुरित चना से उससे भी वजन बढ़ता है और वह हल्दी प्रोटेन होता है तो वह जिसको पहले डाइजेशन इसलिए धीरे धीरे इनिसी सुरुआत करने सब्सक्राइजेशन नहीं पिया जाता तो थोड़ा कम पी लो सवामी जब तक आप सत्तू का स्वाज चकिए तब तक वह जब तक आप सत्तू का स्वाज चकिए तब तक मैं बता देता हूँ कि कल कौन से टॉटिक पर आप बात करेंगे और क्या उपाय बताएंगे नमक के साथ पिलाया था मैंने दूद में पहली बार पिया बड़ा स्वाधिस लगा जी स्वामी जी आप अगना बता दो कारिका जी रोजाना योग है सेहत का मंत्र वैसे एक रि स्वामी जी खुश रहने का मंत्र तो वैसे आप हर रोज बताते हैं लेकिन कल की आपकी हापिनेस क्लास पेशल होने वाली है हाँ वो बहुत जरूरी है और देखो आज हम ने यहां पर यह पूरा अखाड़ा जमा रखा है और इसमां अंत में हम भी एक बार चलो हाशे आशन को रसावे चलो पूरे आनंद स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका अब रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद नाकपूर से वैक्सिन पर बड़ी खबर आ रहे है नमस्ते मैं हूँ मिनाक्षी जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ